ये देखिए हमारा suran ka bharta बनकर रेडी हो गया है। इसे हमने किस तरह से बनाया है वो आइए देख लेते हैं। hello friends, मैं स्नेहा, sneha cooking में आपका स्वागत करती हूँ। ये हमने ओल ले लिया है, इसे हम सूरन भी बोलते हैं और क्या नाम है हमें नहीं पता है। तो इसे हम पीलर की सहायता से इसे पील कर लेंगे, अच्छे से पील करेंगे, इसका जो छिलका है वो नहीं रहना चाहिए। और इसे जब भी हम पील करें तो हाथ में ग्लव्स पहन के या फिर हाथ में ऑयल लगा कर करें। ये मेरा हाइब्रिड ओल है, इसलिए हमने ऐसे ही लगा कर कर लिया है। देसी ओल जब तक नहीं ऑयल लगाएंगे या फिर ग्लव्स नहीं पहनेंगे तो आप नहीं कर सकेंगे, बहुत खुजली करता है। तो इसे हम अच्छे से छील कर तैयार कर छील लिया है हमने और इसे हम काट लेंगे छोटे-छोटे टुकड़े में, ताकि हमारा जल्दी से ये उबल उबाल जाए, जल्दी सीज जाए। इसे कुकर में भी उबाल सकते हैं, लेकिन हमने इसे खुले बर्तन में उबालना है। ये हमने धो लिया है। अब इसे हम एक बर्तन में पानी लेंगे और इसे डाल देंगे। इसे डालकर हम उबलने के लिए गैस पे चढ़ा देते हैं। इसे हमने ढक कर जब तक सीज जाता है उतना देर तक हम इसे उबाल लेते हैं। ये हमने देखिए ओल को उबालने के लिए चढ़ा दिया है। ये देखिए सीज गया है हमारा ओल। अब इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हमें भरता बनाना है। इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अगर हमारा रेसिपी आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करें और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो subscribe करें, बेल आइकन साथ में प्रेस कर दें ताकि हमारा न्यू रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये सारा ओल को हमने निकाल लिया है। इसे हम फोक की सहायता से इसे हम मैश कर लेंगे, क्योंकि ये बहुत गर्म है तो हाथ अभी नहीं लगा सकते ना, तो इसे हम फोक से मैश कर लेंगे। ये बहुत अच्छा होता है, ठंड के दिन में हमें खाना चाहिए, ये गर्म होता है। और अगर देसी वाला ओल है तो वो और अच्छा होता है, लेकिन वो थोड़ा बहुत खुजली करता है, इसलिए हम ये वाला हाइब्रिड वाला ओल लाए थे।
इसे मैश कर लिया है हमने। अब इसमें हम डालेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ हमने बारीक में काट ली है और दो मिर्च को हमने बारीक में काट लिया है। एक स्पून के आसपास हम इसमें धनिया का पत्ता डाल लेंगे बारीक काटा हुआ और इसे हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल लेंगे और सारे मिक्स कर लेते हैं इसमें। इस तरह से आप बनाइएगा तो बहुत ही tasty बनता है। देखिए हमने मिक्स कर लिया। अब इसमें हम हाफ lemon को इसमें रस इसका निकाल के डाल लेंगे। ये खट्टा होने से बहुत tasty लगता है, बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। और इसमें हम डालेंगे एक स्पून के आसपास सरसों का तेल। बस सरसों का तेल ही डालना है, इसमें कोई रिफाइंड ऑयल या फिर घी नहीं डालना है। इसमें सरसों का तेल पड़ता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। ये देखिए कितना ज़बरदस्त बना है और ये खाने में भी उतना ही tasty लगता है। इसी तरह से आप भी बनाइएगा और एंजॉय करिएगा। ये हम अपना सर्विंग बाउल में निकाल, प्लेट में निकाल लेते हैं। और आज के लिए इतना ही। फिर अब मिलते हैं एक नई वीडियो में। आज के लिए बाय, टेक केयर और thank you. इस तरह से ज़रूर बनाकर देखिएगा।